साहित्य जगत राश्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रीय शैक्षिक प्रवध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्थु थे कक्षा बारा के लिए विश्वनात्र पाठी दोरा लिकित अच्छिक हिंदी की पाठ्थे पुस्तक हिंदी साहित्य का इतियास सामान्ने परिचे में संकलित पाठों पर आधारित शंकला साहित्य जगत इस शंकला के अंतरगत सुनिये कारिक्रम आधुनी काल के अंतरगत गांधी युग में उपन्यास हिंदी में उपन्यास लेखन तो भारतिंद युग से ही प्रारंभ हो गया था लेकिन 1880 से 1936 इस्वी के मध्य प्रेम चंद के उपन्यासों में इस विधा ने अभूत्पूर व्यापकता और गंभीरता प्राप्त की प्रेम चंद की समवेधना अत्यन्त व्यापक थी जितनी व्यापक उनकी समवेधना थी उतनी ही सूक्ष्म उनकी द्रिश्टी थी उपन्यास विधा के चरम उतकर्ष के लिए जिस सहज भाशा शैली की आवशकता होती है वह भी प्रेम चंद के पास थी हजारी प्रसाद विवेदी के अनुसार अगर आप उत्तर भारत की समस्त जनता के आचार विचार, भाशा भाव, रहन सहन, आशा आकांक्षा, दुख सुख और सूज बूज जानना चाहते हैं तो प्रेम चन से उत्तम परिचायक आपको नहीं मिल सकता प्रेम चन के उपन्यासों का विशय क्षेत्र बहुत व्यापक है वे प्रधानता मध्य वर्ग और निम्न वर्ग के कथाकार हैं किन्तु उनके रचना संसार में सभी वर्गों के लोग सिमटाए हैं यहां प्रकृति, पशुपक्षी सब मौजूद है फिर उनके आर्थिक, सामाजिक, वर्णगत, पारिवारिक संबंधों का धाचा और पात्रों के चरित्र की निजी विशेष्टाएं भी मिलेंगी प्रेम चंद्र के पात्र प्रतिनिधी पात्र हैं निजी विशेष्टाओं से रहित होकर कोई प्रतिनिधी पात्र नहीं हो सकता प्रीमचन पर गांधी वाद का प्रभाव स्पष्ट है उनके अनेक प्रारंभिक उपन्यासों पर गांधी वादी आदर्श, हिर्दय परिवर्तन एवं सुधार वाद का प्रभाव है उपन्यासों का अन्त हिर्दय परिवर्तन और किसी आश्रम स्थापना में होता है उपन्यासों का अन्त ही नहीं, पात्र, चरित्र, चित्रन आदी पर गांधी वादी सिध्धान्तों का दबाव है प्रेमचंद के अंतिम और प्रतिनिधी उपन्यास गोदान में आदर्श्वाद से उनका मोह भंग हो गया है वे आध्यन्त यथार्थ को ही दृष्टी में रखते हैं इसलिए गोदान दुखान्त है प्रेमचंद मूलतह क्रिशक जीवन के रचनाकार है किसान को भूमी से कितनी आत्मियता होती है इसका चित्रन वे रंग भूमी और प्रेम आश्रम में करते हैं किसानों पर ब्रिटिश सामराज्यवाद, बड़े व्यापारियों, छोटे व्यापारियों आदे सब का भार था छोटे किसानों के साथ छोटे जमीदारों की भी हालत बिगड रही थी गोदान में उन्होंने दिखाया है कि छोटा किसान किस तरहें क्रमिशह भूमी हीन होकर मजदूर बनने पर विवश हो रहा है भूमी पर आश्रित जमिदार राय साहब की भी आर्थिक स्थिती खोखली है प्रेम चंद की महानता इस बात से प्रकट हो जाती है कि उन्होंने तिलस्मी और अयारी कथा साहित्य के पाठकों को सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक समस्याओं पर आधारित कथा साहित्य की ओर मोड़ कर उनकी रुची में अभूत पूर्व परिशकार किया प्रेम चंद की भाषा ना किताबी हिंदी है ना किताबी उर्दू वह सहज हिंदी भाषा है प्रेम चंद की उपन्यासों में पात्रों और घटनाओं को इस तरह प्रस्तुत किया जाता है कि वे हमारे देखे सुने लगते हैं उनकी उपन्यासों में स्वभाव और परिस्थिती की टकराहट से पात्रों का चरित्र विकास होता है जो हिंदी कथा साहित्य में नई बात थी सेवा सदन, प्रेमा श्रम, रंग भूमी, काया कल्प, निर्मला, गबन, कर्म भूमी, गोदान और मंगल सूत्र जो अपून है आदी प्रेम चंद के प्रमुक उपन्यास है 1889 से 1979 इस्वी के मध ब्रिंदावनलाल वर्मा के उपन्यास बुंदेल खंड के इतिहास से सम्मंधित है वे इतिहासिक भी हैं और ख्षेत्रिय या आंचलिक भी गढ़ कुंडार, विराटा की पद्विनी, जहांसी की रानी, म्रिग नैनी उनके प्रसिद्ध उपन्यास हैं 1903 से 1976 इस्वी के मध यश्पाल ने 1945 में दिव्या लिखा जो ठीक ठीक एतिहासिक उपन्यास तो नहीं है क्योंकि खुद दिव्या कल्पित पात रहे किन्तो इसमें प्राचीन भारत के एक कालखंड को द्रिष्ट विशेश से देखकर सजीव रूप में प्रस्तुत किया गया है 1893 से 1963 इस्वी के मध राहुल सांक्रत्याय ने इसी द्रिष्टी से प्राचीन गणतंत्रों के जीवन को आधार बना कर सिंग सेनापती और जय योधे जैसे एतिहासिक उपन्यास लिखे स्वतंत्रता के ठीक एक वर्ष पहले 1946 इस्वी में हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास बान भट की आत्मकथा प्रकाशित हुआ इस उपन्यास में एतिहासिक्ता को सुरक्षित रखते हुए आधुनिक विचारों को समो दिया गया है बान भट की आत्मकथा में हर्ष कालीन उत्तर भारत का सांस्कृतिक जीवन अत्यंत सजीव तौर पर चित्रित है एतिहासिक वातावरण का उपयोग भगवती चरण वर्मा ने पाप और पुन्य की समस्या को नए धंग से परिभाशित करने का प्रयास करने वाले उपन्यास चित्र लेखा में किया रांगे ये राघव ने 1946 इस्वी में ही सिंदु घाटे की विलुप्त सभ्यता को आधार बना कर महत्वपून एतिहासिक रूमानी उपन्यास मुर्दों का टीला लिखा प्रेमचंद का प्रभाव हिंदी उपन्यास साहित्य पर दो तरह से पड़ा एक तो उनकी तरह उपन्यास लिखने वाले कथाकार सामने आए जैसे विश्वंभर नाथ शर्मा कौशिक, प्रताप नारायन श्रिबास्तव, जिनके क्रमशह, मा और विदा उपन्यास प्रसिद्ध है जैशंकर प्रसाद ने तितली नामक उपन्यास में ग्रामिन जीवन के संघर्ष का चित्रण किया निराला ने कई प्रकार के उपन्यास लिखे प्रभाबती एतिहासिक है, अलका सामाजिक, तो बिल्ले सुर बकरिहा, व्यत्यपून, जिसकी अंतहधारा करुणा की है सामान्य समझे जाने वाले किन्तु अपनी निष्ठा में विशिष्ट समकालीन वेत्यों के जीवन पर निराला ने ऐसी रचनाएं प्रस्तुत की, जो उपन्यासिक जीवनिया हैं, जैसे कुल्ली भाट और चतुरी चमार दूसरी बात ये कि प्रेम्चंद से भिन्य प्रकार के उपन्यासों को लिखने का प्रचलन हुआ जिन में सामाजिक समस्याएं नहीं, बलकि निजी या वैचारिक समस्याओं को केंद्र में रखकर कथानक बुना जाता था ऐसे उपन्यासकारों में जैनेंद्र का नाम सर्वाधिक महत्वपून है, जिनोंने 1935 में सुनीता और 1936 में त्यागपत्र उपन्यास लिखे इन में विशिष्ट स्थितियों के कारण, विचित्र या विशिष्ट चरित्रों को केंद्र में रखकर कथानक रचा गया है समाज की विक्रितियों को सामने लाकर उनका भंडा फोड़ करने और समाज को अधिक मानवीर एवं ख्षमाक्षील बनाने के उद्देश्च से जैशंकर प्रसाद ने 1930 में कंका लिखा, जिसे कुछ लोगों ने प्रकृत यथार्थवादी उपन्यास कहा समाज के पाखंड पूर्ण कुच्सित पक्षों का उद्धाटन और चित्रन करने में सिद्धहस्त पांडे बेचन शर्मा उग्रने इसी उद्देश्च से दिल्ली का दलाल, मनुष्यानंद, सरकार तुमारी आँखों में तथा बुधुआ की बेटी जैसे उपन्यास लिखे हिंदी उपन्यासों पर इस बीच फ्राइट के मनो विशलेशनवादी विचारों का प्रभाव पड़ा इलाचंद्र जोशी और अग्ये के उपन्यासों पर मनो विशलेशनवाद के प्रभाव को पूर्ट तह स्विकार नहीं किया जा सकता इलाचंद्र जोशी के उल्लेखनी उपन्यास सन्यासी और परदे की रानी है अग्ये का प्रसिद्ध उपन्यास शेखर एक जीवनी का प्रथम भाग 1941 इस्वी में और दूसरा भाग 1944 इस्वी में प्रकाशित हुआ शेखर आतंकबाद की छाया में लिखा हुआ एक ऐसा उपन्यास है जिस पर मनो विशलेशन शास्त्र के प्रभाव के साथ समाज के परिप्रेक्ष में व्यक्ति और उनके विचारों को देखा गया है उपेंद्रनाथ अश्क के उपन्यास गिर्ती दीवारे में सामाजिक विशेवस्तु को व्यक्ति परक द्रिष्टी से चित्रित किया गया है इस काल में साहित्यक हास्य और व्यंग्य की छटा अमरितलाल नागर के दो उपन्यासों नवाबी मसनद और सेठ बांके मल में मिलती है आधुनिक काल के अंतरगत गांधी युग में उपन्यास साहित्य जगत के अंतरगत अभियाव सुन्रहिती ये कारिक्रम विशे संयोजन डॉक्टर संध्या सिंग, डॉक्टर चंद्रा सदायत एवं लालचन राम आलेक विश्वनात्रिपाठी, वाचनस्वर अखिल मित्तल और लोचनी अस्थाना कार्य कारी नर्माण प्रभुदयाल खट्टर, ध्वन्यांकन सतीश लाडे और दीपक पांडे, नर्माण सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्माण एवं प्रसुती वंधना अरिमर्दन कर दो किर दो किर दो लोचना भ्रसुती वंधना प्रस्थान एवं।